bcci के अंदर यह बात चल रही है कि अगर in case Pakistan pull out ही कर जाता है, वो कहता है कि हम ना तो champions trophy खेलेंगे ना ही इसे होस्ट करेंगे, इन केस वो हाइब्रिड पे आईसीसी फोर्स करता है, तो हो सकता है कि फरवरी में आपको फरवरी या मार्च में ये champions trophy इंडिया में देखने को मिले।
तो I C C will not stand up against B C C I and B C C I will not stand up against the Indian government.
Vikrant Gupta ने कहा कि इंडिया में champions trophy हो सकती है, इम्कानात हैं, सो बड़े इम्कानात हैं इधर से उधर उधर।
आपने ये नया शोशा छोड़ दिया है कि जनाब champions trophy इंडिया होस्ट करेगा। आप कहां से आ गए? आपको किसने कहा है कि आप champions trophy होस्ट करें? आपने कब फैसले करने शुरू कर दिए कि champions trophy आपके पास जाएगी?
आईसीसी के पास क्या ऑप्शंस हैं सिचुएशन से निकलने को?
ये आईसीसी जो है will always side with India. अगर पाकिस्तान को हाइब्रिड मॉडल एक्सेप्टेबल नहीं है तो फिर सारे का सारा टूर्नामेंट जो है आईसीसी मूव कर देगी।
अगर सपोज भारत इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया को मिला लेता है और कहते हैं वो ममालिक अगर सपोज ये कह देते हैं कि because of the security reason we are unable to travel to Pakistan, तब मामला खराब हो जाएगा।
अब ब्रॉडकास्टर ये सोच सकता है कि यार मेरी ऑडियंस इंडिया में है, फरवरी मार्च अगर मैं इंडिया में इसे करवाता हूं, भले पाकिस्तान ना हो, वो फिर भी सोचेगा कि तीसरे वेन्यू में बिना पाकिस्तान के अगर मुझे वैल्यू सौ की मिल रही है, इंडिया में पाकिस्तान के बिना मुझे वैल्यू एक सौ चालीस की मिलेगी।
अगर बैकडोर चैनल इस्तेमाल किया जाए, नरेंद्र मोदी साहब तक पहुंचा जाए, किसी तरह कन्विंस करने की कोशिश की जाए, ऐसा कौन करे तो मुमकिन हो सकता है?
मगर किसी की बात नहीं सुनेगा Narendra Modi unless behind the scenes high level के ऊपर कोई बात सेटल होती है।
हम्म
मेरा नहीं ख्याल कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट और इंडिया की establishment right now ready to talk.
शोशा छोड़ दिया कि जनाब champions trophy इंडिया में होगी, बीसीसीआई सोच रहा है। और बीसीसीआई पहले ये तो सोचे आप champions trophy को इंडिया होस्ट करेगा। और खुदा का नाम लो यार, कितने।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों पाक गवर्नमेंट और पीसीबी जो अकड़ रही है कि champions trophy हम पाकिस्तान में करेंगे, किसी हाइब्रिड मॉडल पे नहीं करेंगे, चाहे भारत आए या ना आए, भारत ना आए तो हम भारत के बिना champions trophy कराएंगे, ये कहना है पीसीबी का। अगर पीसीबी ने हाइब्रिड मॉडल पे राजी नहीं हुआ तो ऐसी सूरत हाल में आईसीसी champions trophy का होस्टिंग राइट्स पाकिस्तान से छीन के पूरा का पूरा champions trophy भारत में शिफ्ट कर सकता है, क्योंकि साउथ अफ्रीका ने मना कर दिया है कि हम champions trophy नहीं करवा पाएंगे और बिना भारत के champions trophy करना नामुमकिन है। तो इसको लेके Pakistan media रो रहा है कि हम अगर हाइब्रिड मॉडल पे राजी ना हुए तो भारत champions trophy करवा लेगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं आगे वीडियो में। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।
ने बिल्कुल ही इनकार कर दिया है हाइब्रिड मॉडल पर जाने से, और दूसरी तरफ बीसीसीआई भी रजामंद नहीं है इंडियन टीम को पाकिस्तान भेजने से, तो फंस गया बीच में आईसीसी। आईसीसी के पास क्या ऑप्शंस हैं सिचुएशन से निकलने को?
आईसीसी के पास बहुत कम ऑप्शंस हैं, तीन ऑप्शंस हैं। एक ये कि इंडिया आ जाए खेलने के लिए, जो कि वो नहीं आएगा। उन्होंने तो कबड्डी भी खेलने से इनकार कर दिया है, उन्होंने ब्लाइंड क्रिकेट भी खेलने से इनकार कर दिया है। पहले कबड्डी की टीम तो आ जाती थी, पहले डेविस कप के लिए टेनिस प्लेयर भी आ जाते थे, पहले ब्लाइंड के लिए भी लोग आ जाते थे।
जी,
इस दफा उन्होंने हार्ड लाइन ले ली है, सिर्फ क्रिकेट नहीं, उन्होंने बाकी चीजों को भी घेर घेर लिया है। तो I think there something serious है कि इंडिया ने ये हार्ड लाइन ले ली है, तो India is not coming, B C C I will not play in Pakistan. तो फिर ये है कि या तो हाइब्रिड मॉडल होगा, अगर पाकिस्तान को हाइब्रिड मॉडल एक्सेप्टेबल नहीं है तो फिर सारे का सारा टूर्नामेंट जो है आईसीसी मूव कर देगी। They move it to another country. फिर पाकिस्तान के लिए क्या ऑप्शन होगी? फिर पाकिस्तान के से हम बॉयकॉट करते हैं champions trophy को, या वो कहेंगे हम जाके खेल लेते हैं आ, किसी और मुल्क के अंदर।
हम्म हम्म
अच्छा, अब क्या after having rejected hybrid model क्या ये किसी और मुल्क में जाके खेल सकेंगे? या वो मेरा ख्याल है फिर पाकिस्तान के लिए मुश्किल हो जाएगा ना। फिर अगर ये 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 फैसला करते हैं कि हमें हाइब्रिड मॉडल नहीं खेलना, तो फिर कहीं और भी जाके खेलना मुनासिब नहीं होगा, फिर सियासी तौर पे बड़ा मसला बन जाएगा इनके लिए। ये आई सी सी जो है will always side with India, because I C C के जो रेवेन्यूज हैं वो एक प्रोपोर्शन के अंदर वो डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। मेजर पोर्शन इंडिया को जाता है और छोटा पोर्शन, चौथे नंबर का जो पोर्शन है वो पाकिस्तान को आता है। तो पाकिस्तान की तो इंडिया को तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता, they very rich, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। पाकिस्तान को बड़ा फर्क पड़ता है।
हम्म
अगर पाकिस्तान के रेवेन्यूज गिर जाते हैं तो फिर पाकिस्तान के लिए एक और मसला भी बनेगा ना। लॉजिकल एंड ये है कि पहले पाकिस्तान ने कहा जी आए आप इधर आए, वो नहीं आए, आपने कहा हाइब्रिड नहीं खेलेंगे, आपने फिर अगली कंट्री में, थर्ड कंट्री में भी इंटरनेशनल इवेंट खेलने से इनकार कर दिया, ठीक है ना।
जी, हम्म
तो इसका ये मतलब है फिर आगे जितने भी इवेंट्स होंगे इंटरनेशनल आई सी सी के, फिर आप नहीं खेलेंगे वो।
हम्म हम्म
तो you are basically going to push yourself out of the I C C, and if you push yourself out of the I C C तो फिर रह क्या जाएगा सिवाय बायलैटरल क्रिकेट के, और तो कुछ नहीं रह जाएगा।
yes, हम्म
कि ये ये सोचना चाहिए जो भी फैसले कर रहे हैं कि लॉजिक क्या है आपकी बॉयकॉट करने की।
ठीक,
इंडिया की बॉयकॉट करने की लॉजिक इंडिया को पता है कि वो they can sustain it, उन्होंने पहले भी किया है और अगर अब भी करते हैं तो they can sustain it.
हम्म
कि हम ये कर रहे हैं कि हम नहीं खेलेंगे, नहीं खेलेंगे, नहीं खेलेंगे, अगर आप ले जाएंगे कहीं और आ, तो और आखिर में जाके आप खेलते अच्छा खेल लेते हैं, यू टर्न ले लेते हैं और कहते हैं हम दे, तो हमें ज्यादा मैचेस दे दें, अगर वो चार दे रहे थे या छह दे रहे थे तो आप आठ दस ले लें।
जी, हम्म अच्छा,
Is it a tactic? आप पाकिस्तानी media को जो मर्जी कह दें, आधा पाकिस्तानी media आपके मौकफ को सपोर्ट करेगा और आधा नहीं करेगा। आधा कहेगा जी बॉयकॉट कर दो, नहीं खेलते इंडिया को, नहीं आता तो हम भी नहीं जाते, जन्म में जाए पैसे बनते या नहीं बनते, हमारी इज्जत का मामला है, हमारी ऑनर का मामला है।
हाँ,
Indian media जो है वो हमेशा bcci को सपोर्ट करेगा।
हम्म
जब एशिया कप हो रहा था तो यही मैंने भी यही इशू को फेस किया था।
जी जी।
तो मेरा उस वक्त उस वक्त यही था कि जी हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे और हम आए हम जाएंगे कहीं और खेलने के लिए, पाकिस्तान आता है आता नहीं आता तो हम एशिया कप से निकाल देंगे।
हम्म हम्म
तो मैंने ये फैसला किया था कि पाकिस्तानी media को साथ लेने से मुझे कुछ नहीं मिलेगा, because Pakistani media हमारे लिए तो बड़ा अहम है और बड़ा प्यारा है, मगर इंडिया वाले जो हैं या ग्लोबल हमें कोई घास नहीं डालते हमारे media.
अगर बैकडोर चैनल इस्तेमाल किया जाए, नरेंद्र मोदी साहब तक पहुंचा जाए, किसी तरह कन्विंस करने की कोशिश की जाए, ऐसा कौन करे तो मुमकिन हो सकता है?
मगर किसी की बात नहीं सुनेगा Narendra Modi unless behind the scenes high level के ऊपर कोई बात सेटल होती है।
हम्म हम्म।
मेरा नहीं ख्याल कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट और इंडिया की establishment right now ready to talk.
Champions trophy इस हवाले से गैर यकीनी के बादल छाए हुए हैं। आई सी सी ने champions trophy के मामले पर ताहाल पी सी बी के खत का जवाब नहीं दिया। खत में पी सी बी ने आई सी सी से मुतालबा किया था कि भारतीय बोर्ड ना आने की ठोस वजूहात फराहम करे। इकबाल बेग साहब, क्या इस पर बात हो रही है? क्या लगता है कि champions trophy जो है वो पाकिस्तान में होगी या नहीं?
खदशात के बादल तो मंडरा रहे हैं champions trophy पर, तो अब गेंद आई सी सी के कोर्ट में। अब डेडलाइन जो है वो आखिरी जो है वो बीस नवंबर है। अगर इस दौरान बीस नवंबर तक अनाउंस नहीं हुआ शेड्यूल तो फिर यकीनी तौर पर मसाइल जो है वो पैदा होंगे।
तो क्या कोई डिप्लोमेसी जो है वो कुछ काम कर सकती है?
कुछ लोगों ने तजवीज़ दी कि साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ नरेंद्र मोदी साहब से बात करें, लेकिन बज़ाहिर नहीं लगता कि नवाज शरीफ साहब या तो बात करेंगे, बात करें तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान करें, और हमें बात करने की जरूरत भी नहीं है, इसलिए कि ये हम होस्टिंग राइट्स हैं, हम मेजबान मुल्क हैं, तो अब हम क्यों किसी को रिक्वेस्ट करेंगे। तो अब आई सी सी का काम है ना,
कोई ऐलान हो सकता है या कोई जवाब आ सकता है आई सी सी की तरफ से या भारतीय क्रिकेट बोर्ड की तरफ से?
में आई सी सी भी एक मुश्किल से दो चार हो चुका है और उस पर इन्फ्लुएंस भारत का है, इन्फ्लुएंस तो भारत का है ना आई सी सी पर, पैसा भारत का है, तो उसको बड़ा जोम है अपने इस पैसे पर। अगर सपोज भारत इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया को मिला लेता है और कहते हैं वो ममालिक अगर सपोज ये कह देते हैं कि because of the security reason we are unable to travel to Pakistan, तब मामला खराब हो जाएगा।
Indian media पे ये खबरें चलना शुरू हो गई हैं कि भारत आई सी सी champions trophy दो हज़ार पच्चीस की मेजबानी करेगा। हैं तुसी आप कब कहां से आ गए बीच में? आपने ये नया सोशा छोड़ दिया है कि जनाब champions trophy इंडिया होस्ट करेगा, आप कहां से आ गए? आपको किसने कहा है कि आप champions trophy होस्ट करें? आपने कब फैसले करने शुरू कर दिए कि champions trophy आपके पास जाएगी? कि champions trophy का मसला पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का और आई सी सी का है। आपका सिर्फ ये काम है कि आपने जो बहाना इख्तियार करना है कि हम पाकिस्तान नहीं आ रहे हैं, आपने उसका रिटर्न लेटर पाकिस्तान को देना है। आपको champions trophy की मेजबानी कब से मिलना शुरू हो गई है? आपको किसने फ्रंट रनर बना दिया है? आप कब से champions trophy की रेस में आए हैं? ऐसे ही बस यूं ही कुछ भी कुछ भी कह दोगे तो वो चल जाएगा। शोशा छोड़ दिया कि जनाब champions trophy इंडिया में होगी, bcci सोच रहा है। और bcci पहले ये तो सोचे कि इस आई सी सी की जो गवर्निंग बॉडी के अंदर जो तमाम क्रिकेट बोर्ड्स का आपस में मिलके एक आगे चलने का रास्ता था, वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड रास्ता रोक के खड़ा है। उस रास्ते को कैसे खोलना है bcci ने? bcci इस तरफ सोचे। आप champions trophy को इंडिया होस्ट करेगा, और खुदा का नाम लो यार, कितने झूठ बोलोगे। बड़े आए पाकिस्तान से champions trophy को बाहर लेके जाने वाले।
विक्रांत गुप्ता ने कहा कि इंडिया में champions trophy हो सकती है, इम्कानात हैं, सो बड़े इम्कानात हैं इधर से उधर उधर।
सही तो कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान पुल आउट कर जाता है, क्योंकि मैं अगर तो हाइब्रिड पे का मौका आ जाए कि हाइब्रिड के अलावा कोई सूरत हाल नहीं है, सो आप हाइब्रिड मत मानिएगा, आप टूर्नामेंट से पुल आउट कर लीजिएगा, तो फिर पाकिस्तान पुल आउट कर रहा है। और अगर पुल आउट कर रहा है, फिर champions trophy इंडिया में हो, बांग्लादेश में हो, या किसी भी पार्टिसिपेटिंग जो दीगर टीम्स है उनके मुल्कों में हो, तो फिर की फर्क पैंदा है?
हम्म हम्म
इंडिया की गवर्नमेंट की तो दो हज़ार आठ से ही पॉलिसी है पाकिस्तान को लेकर, सो पॉलिसी में कोई शिफ्ट थोड़ी आया तो शॉकर किस बात का है?
हम्म हम्म
वो बात बिल्कुल सही कर रहे हैं कि जब कोई शिफ्ट नहीं आया तो तुम्हारी बात को वैलिडेट कर देंगे।
हम्म हम्म
फिर दो हज़ार इक्कीस में भी तो शिफ्ट नहीं आया था, फिर जुलाई दो हज़ार तेईस में भी तो शिफ्ट नहीं था, फिर अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में भी तो शिफ्ट नहीं था, फिर उस भी मना किया जा सकता था जब ऑलरेडी ये बात पता थी।
बिल्कुल। हम्म सो then and there मुझे लगता है कि उसी वक्त अगर ये मना कर देते तो बिल्कुल। अब अब पता है क्या सिनेरियो हो गया? अब सिनेरियो ये हो गया है, मेरे घर दावत है, मैंने खाना बना लिया है, मैंने टेबल सेट कर दिया है, अब सिर्फ खाना परोसना रह गया है और मेहमानों ने कहा सॉरी यार हम नहीं आ रहे, वजह नहीं बताएंगे तुम्हें मगर आ नहीं रहे। तो मैं मुझे तो मेरा तो दिल टूटेगा ना, क्यों नहीं टूटेगा मेरा दिल?
स्टार स्पोर्ट्स आप सबको पता है डिज्नी का की प्रॉपर्टी था, उन्होंने तीन हजार मिलियन यानी तीन बिलियन यूएस डॉलर इन्वेस्ट किए हैं आई सी सी के साइकिल में। आज अंबानी ने अक्वायर कर लिया, यानी जियो ने अक्वायर कर लिया, तो एक बहुत बड़े बिजनेसमैन की आज एंट्री हुई है इस खेल के अंदर, जो कि चौथा प्लेयर बन चुके हैं।
बिल्कुल।
और पाकिस्तान media रिपोर्ट करता है कि उनका भी उनका ब्रॉडकास्टर का भी बड़ा प्रेशर है आई सी सी की।
सेठी साहब, क्या आई सी सी इस चीज़ को इसका मुतहम्मिल हो सकता है कि वो इंडियन टीम के बगैर champions trophy करवाए या फिर पाकिस्तान के बगैर champions trophy का इनेकाद हो, इस किस्म की कुछ सूरत हाल आपको नज़र आती है?
जी बिल्कुल, आई सी सी बड़ा क्लियर है कि अगर एक country for one reason or another जिसको होस्ट किया गया वो नहीं कर सकती या प्रॉब्लम्स हैं, they shift the tournament, वो शिफ्ट कर देंगे। They are very money minded. अब ठीक है, वो अगर इंडिया पाकिस्तान नहीं खेल रहे तो there'll be a substantial loss to I C C revenues and to the revenues of individual stakeholders. और यहाँ तक कि ब्रॉडकास्टिंग राइट्स फिर से रीनेगोशिएट करने पड़ेंगे। That is very critical to I C C and to India. India has the largest chunk of I C C revenues from uh, international events such as this. तो because as I तो ये तो है, but अब और फिर क्या किया जाए? Uh, unless Pakistan agrees to play India in a neutral venue, uh, uh, they will have to Pakistan will have to forego that that match. And that is something मैं आपको बता दूं, जो ब्रॉडकास्टिंग राइट्स है उसके अंदर ये कॉन्ट्रैक्ट लिखा होता है।
तो इसका मतलब ये कि जो भारतीय media रिपोर्ट कर रहा है कि साउथ अफ्रीका शिफ्ट हो सकता है champions trophy, पाकिस्तान के बगैर भी खेला जा सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी आई सी सी की तरफ से ये हो सकती है विदाउट इवन थिंकिंग कि आई सी सी अपनी क्रेडिबिलिटी पे कोई एट स्टेक चीज ले या ना ले।
आई सी सी की credibility is the credibility of B C C I. माफ माफ कीजिएगा, I C C is very weak. सारे रेवेन्यूज बी सी सी आई और इंडियन क्रिकेट और इंडियन ब्रॉडकास्टर्स की तरफ से आते हैं। In a sense you might say कि अब I C C is quite dependent on the Indian market and Indian.